गाइस आज मैंने बनाया है एक अलग टाइप की बिरयानी, एकदम चीप प्राइस में ये बिरयानी बन चुका है। ये खाने में लाजवाब है और देखने में भी मतलब बहुत ही खूबसूरत है। आज मेरा बेटा मतलब बेटे का तबीयत थोड़ा सही है, इसीलिए ये मैंने आज ये अलग टाइप का बिरयानी बनाया है। देखते रहिए, पूरा वीडियो देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। तो देखिए गाइस, सुबह सुबह अभी उठ के चाय बना रही हूँ। तो सुबह का चाय नहीं होगा तो दिन दिन की शुरुआत नहीं होता, पता है। तो देखिए guys,
Hi guys, good morning, welcome back my YouTube channel. So guys, आप सब कैसे हो? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। सो गाइस देखिए आज सुबह सुबह आ गए हैं। देखिए सुबह का चाय है, अभी चाय से शुरू कर रहे हैं आज का ब्लॉग। तो देखिए चाय और बिस्किट लेके बैठ गए हैं और बेटा देखिए कार्टून देख रहा है और फिर बेटा दूध और चोकोस खा के कार्टून देख रहा है। तो आज का ब्लॉग अभी से स्टार्ट कर रहे हैं।
मेरा तबीयत थोड़ा अच्छा है।
तो गाइस देखिए बेटे को नहला दिया है। तो नहला दे के फिर उसके बाद बेटे का बेटे का जितना भी काम है मैं कर लूँगी। तो मतलब जित बेटा तो खुद नहा नहीं सकता, अभी भी छोटा है, इसीलिए नहलाना पड़ता है। तो देखिए बेटे को रेडी कर रहे हैं और उसके बाद इसके मतलब चेहरे पे क्रीम लगा रही हूँ। और फिर ये जो आँखों के नीचे ये बंगाली में आंचल कहते हैं, ये देखिए इसमें भी मतलब एक दवाई दूँगी, क्योंकि ये देखिए ना, ये ना अचानक से पता नहीं कैसे हुआ है और इसके लिए होम्योपैथी दवाई बेटी को खिलाती हूँ। तो डॉक्टर ने बोला है कि सही हो जाएगा। और पता है बहुत दिनों से तो मतलब बेटी को लेके थोड़ा परेशान थी, तो इसीलिए कुछ अच्छा खाना भी नहीं हुआ और बहुत ही टेंशन में थी।
লাগিও না এটা।
अभी देखिए सुबह सुबह जब बेटे को नहला के अभी कपड़ा वपड़ा धो के रस्सी में टांग रहे हैं और सुखाने के लिए। और अभी नीचे जाएंगे फिर बनाएंगे वो जो बिरयानी मैंने आपको बोला है वो बिरयानी। तो ये जो देखिए आप देखते रहिए, पूरा वीडियो देखिएगा गाइस। अभी देखिए मेरी मम्मी वो प्याज काट रही है और आलू भी काट रही है, दो दोनों मतलब प्याज और आलू इससे मतलब ये जो बिरयानी बनेगा। देखिए यहाँ पे मैं आलू डाल दिया है, पानी डाल दिया और उसमें नमक डाल दिया है। और ये देखिए ये येलो जो फूड कलर होता है ना वो डाल दिया है। और ये सब कुछ डाल के इसको थोड़ा सा उबाल के सेवेंटी परसेंट कुक करेंगे और फिर ऑयल में फ्राई कर रही हूँ। देखिए ये आलू मतलब खाने में लाजवाब हो जाएगा। और देखिए दूसरी तरफ देखिए गाइस, ये मैंने चिकन ले लिया है, तो आधा किलो लगभग चिकन है। तो इसको देखिए प्याज फ्राई करके इसमें तेज़पत्ता दे दिया है और ये जो चिकन है ये भी डाल के थोड़ा सा ऑयल में फ्राई कर लूँगी। और फिर मैं डालूँगी देखिए इसमें नमक, हल्दी और लाल मिर्च पाउडर और ये है
पेस्ट और हरी मिर्च, ये सब कुछ डाल के थोड़ा सा चिकन को भून लेंगे। और फिर अभी मैं डाल रही हूँ हरी जीरा और धनिया का पाउडर, वो डाल के और भी थोड़ा सा उसको थोड़ा सा भून लेंगे। और ये अभी डाला है गरम मसाला और थोड़ा सा पानी डाल के, और वो प्याज थोड़ा सा मैंने लाल करके रखा था, इसको बंगाली में बेरेस्ता कहते हैं, तो वो लाल प्याज जो है ना, लाल किया हुआ प्याज वो ऊपर से डाल देंगे और फिर ढक देंगे। और दूसरी तरफ देखिए, ये देखिए पानी गर्म हो चुका है, इसमें मैंने नमक, गरम मसाला और तेज पत्ता डाला है। और ये देखिए, ये बिरयानी का जो राइस है इसको मैंने दो घंटा भिगो के रखा था और पानी गर्म होने के बाद ही ये चावल में डाल रही हूँ। तो देखिए ये जो गैस का फ्लेम पूरा हाई करके रखना पड़ेगा, लो नहीं करना कर सकेंगे, क्योंकि अगर लो करेंगे तो चावल खिला खिला नहीं होगा। तो ये देखिए सेवेंटी परसेंट कुक करेंगे चावल को। और फिर दूसरी तरफ देखिए और थोड़ा सा प्याज में लाल करके फ्राई कर रही हूँ और उसमें थोड़ा सा चीनी डाल दिया है, क्योंकि ये जो प्याज है ना वो कुरकुरा रहेगा। और ये देखिए अभी मैंने डाला है केवड़ा, केवड़ा वाटर और रोज़ वाटर, और ये जो येलो फ्रूट येलो कलर का जो फ्रूट कलर है ना वो, और ये केवड़ा और रोज़ वाटर ये दोनों डालने से मतलब ये जो बिरयानी का फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आता है। और अभी मैंने चिकन में डाल दिया है वो जो बिरयानी मसाला, वो मैंने डाल दिया है। और पूरा जो चिकन है मैंने किसी पतीला और किसी पतीले में मैं पूरा चिकन डाल दूंगी और ऊपर से आलू डाल दूंगी। ये एक ही बार मतलब होगा। और देखिए जितना भी चिकन आलू है नीचे डाल दूंगी और जितना भी चावल है ऊपर डाल दूंगी। ये मेहनत भी बच जाएगा और फिर खाने में भी बहुत ही टेस्टी है ये वाला बिरयानी। आप लोग एक बार खा के देखिएगा, आप लोगों को अच्छा लगेगा। तो अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए, शेयर कीजिए, बहुत सारा प्यार दीजिए। अभी देखिए ये जो है ना, ये चाक चक्कू से मैं थोड़ा थोड़ा वो गड्ढा कर रही हूँ और उसमें जो है मैंने थोड़ा सा दही ले लिया है, खट्टा दही, वही गड्ढे में मैं डाल रही हूँ ये दही। और ये जो ये दही जो नीचे जाएगा ऊपर से नीचे तक, इसका जो फ्लेवर बहुत बढ़िया आएगा। और इसी गड्ढे में देखिए वो जो मैंने वो, वो आपका ये जो रोज़ वाटर और केवड़ा वाटर जो पानी है वो डालूंगी वही दही के ऊपर। तो ये डालने के बाद अभी देखिए ऊपर से वो जो थोड़ा सा बिरयानी मसाला मैं डाल दूंगी और ये जो प्याज का जो बेरेस्ता है, लाल किया हुआ प्याज प्याज जो है वो डाल दूंगी और थोड़ा सा इसमें ऑयल डालेंगे और घी डालेंगे। तो पूरा मैंने डाल दिया है और इसको अभी मैं ढक दूंगी। और देखिए इसको ना जो आटा से सील करते हैं वो नहीं करूंगी, देखिए एक कपड़ा बांध दूंगी और इसको रस्सी से बांध लूंगी। तो बांधने के बाद अभी देखिए इसके ऊपर थोड़ा सा भारी कुछ चढ़ाना पड़ेगा, वो जो सिल का सिल पट्टे का जो वो नोड़ा कहते हैं ना वही डाल दिया है, तो वो भारी ऊपर से रहेगा।
এই ওপরটা দেখো।
अभी देखिए बिरयानी देखिए कितना बढ़िया बना है, देखिए अच्छा लग रहा है ना, कितना देखने में सुंदर लग रहा है और खाने में तो लाजवाब है। तो आप लोग एक बार बना के खाइएगा और मुझे कमेंट्स कीजिएगा कैसा लगा। तो देखिए पूरा बिरयानी जो है
मम्मी जो है डाल दिया है। और देखिए हम लोग खाने के लिए बैठ गए हैं। और देखिए यहाँ पे मैंने लिया है खीरा, उसके साथ बिरयानी खाने में तो बहुत अच्छा लगता है। तो सब लोग मिल के इकट्ठा आज दोपहर का खाना मतलब एकदम मस्त हो गया। तो देखिए गाइस, मेरा बेटा जो पसंद, बेटे को तो बहुत पसंद है बिरयानी, बेटा तो बहुत पसंद से खाते हैं। और बेटी की मतलब सही होने की खुशी में ही मैंने बिरयानी आज बनाया है। तो बेटा तो चिकन नहीं खाता, सिर्फ आलू खा रहा है देखिए गाइस। और मम्मी भी मतलब सबको बांट रही है बिरयानी। तो देखिए मम्मी भी खाएगी, सब लोग इकट्ठा खाएंगे। तो आज का ब्लॉग गाइस इतना ही, मिलते हैं अगले ब्लॉग में। तो bye bye guys, bye bye.